Hello friend, आप अपने मोबाइल पर gb WhatsApp को इस्तेमाल कर रहे थे, लेकिन अब अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन पर gb WhatsApp को ओपन करते हैं तो आपको देखने को मिलता है कि you need the official WhatsApp to use this account. तो मैं आपको इधर अपने मोबाइल से स्टार्ट से दिखा देता हूँ। जैसे मैं अपनी gb WhatsApp को ओपन करता हूँ, WhatsApp gb WhatsApp को ओपन करने के बाद एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। यहाँ से अपना जो मोबाइल नंबर है उसको एंटर करता हूँ, नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही मैं नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करता हूँ, यहाँ से यस करता हूँ, तो ये आप देख सकते हैं कि हमें ये एरर देखने को मिल रही है, हमें हमें हमारे मोबाइल नंबर पर ओटीपी रिसीव नहीं हो रही है, बल्कि हमें देखने को मिल रहा है कि you need the official WhatsApp to use this account. तो आज की इस वीडियो में मैं हंड्रेड परसेंट आप लोगों की इस एरर को दूर करूंगा, सोल्यूशन दिखाऊंगा और सोल्यूशन आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा कि कैसे हम अपने इस मसले को सॉल्व करते हैं। तो शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। स्टे विद अस दोस्तों, मेरा नाम हुसनैन, आप देख रहे हैं back on tech YouTube channel. चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो आपको यूज़फुल लगती है और वीडियो देखने के बाद आपका ये मसला सॉल्व हो जाता है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और साथ वाले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी ऐसी आने वाली मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो फ्रेंड, सबसे पहले मसला मैं आ, आ, मसला तो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि हम अपनी gb WhatsApp को ओपन करते हैं और gb WhatsApp को ओपन करने के बाद जब हम अपने मोबाइल नंबर को यहाँ से एंटर करके नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर रहे हैं तो हमें एरर देखने को मिली है। अब मैं आपके साथ कुछ स्टेप शेयर करने वाला हूँ, इन स्टेप को आपने गौर से देखना है और फॉलो करना है, जिसके बाद मैं गारंटी देता हूँ कि आपका ये मसला सॉल्व हो जाएगा। अगर मसला सॉल्व नहीं होता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी मत कीजिएगा, अगर मसला सॉल्व नहीं होता तो कमेंट भी कर दीजिएगा कि इस वीडियो ने आपका मसला हल नहीं किया और इसको ना देखें, ठीक है। मैं इतनी बड़ी बात करता हूँ, लेकिन मसला सॉल्व होता है तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट में डन लिखना है, ठीक है। अच्छा जी, तो कुछ स्टेप मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, जिसमें फर्स्ट स्टेप जो है ना वो ये है कि फ्रेंड आपने जाना है प्ले स्टोर पे और प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपने यहाँ से जो Official WhatsApp है इसको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। यहाँ से आपने WhatsApp सर्च करना है, WhatsApp को सर्च करने के बाद आपकी जो WhatsApp की एप्लीकेशन है आपने इसको क्या करना है फ्रेंड, इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। आप मेरे मोबाइल में ऑलरेडी इंस्टॉल है। अब आपने WhatsApp को इंस्टॉल करने के बाद क्या करना है फ्रेंड, आपने WhatsApp को इंस्टॉल करने के बाद आपने इस WhatsApp के ऊपर जो है अपना एक अकाउंट बनाना है उस नंबर पर जिस नंबर से आप जो हैं, जिस नंबर पे आपका gb WhatsApp था और आपको जो है प्रॉब्लम आ रही थी, आपका जो अकाउंट है वो ओपन नहीं हो रहा। तो आपने क्या करना है, आपने यहाँ से एग्री एंड कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करना है, अपना वो वाला मोबाइल नंबर एंटर करना है जिस पे आपको प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, ठीक है, जिस पे आपकी जो WhatsApp है, gb WhatsApp है वो नहीं चाह रही। तो यहाँ से आपने जल्दी से नंबर एंटर कर देना, ओटीपी वगैरह आपको जो है वो रिसीव हो जाएगी। तो ये प्रोसेस हम जल्दी जल्दी कर लेते हैं।
जी हाँ फ्रेंड, तो जैसे ही आप ये प्रोसेस को कंप्लीट कर लेंगे, आपकी जो WhatsApp है वो आपके Official WhatsApp account पे कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगी। फ्रेंड ये काम कर लेने के बाद अब आपने नेक्स्ट काम क्या करना है, आपने नेक्स्ट काम ये करना है, अपनी gb WhatsApp पे दोबारा जाना है। अपनी gb WhatsApp पे दोबारा जाने के बाद आपने इसको एग्री एंड कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करना है और ये यहाँ इस टैब पे आगे <coughs> जहाँ से आपने अपना फ़ोन नंबर एंटर करना है, आपने इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है, लिंक एज कंपेनियन डिवाइस पे आपने क्लिक कर देना है। फ्रेंड जैसे ही आप list link as companion device पे क्लिक करेंगे, ये देखें कुछ इस पे इस तरह का कोड आपके सामने आ जाएगा। अब आपने क्या करना है फ्रेंड, आपने इस कोड की पिक्चर जो है वो कैप्चर कर लेनी है। तो मैं अपने दूसरे मोबाइल से इस कोड की पिक्चर कैप्चर कर रहा हूँ। जी हाँ फ्रेंड, तो मैंने पिक्चर जो है वो कैप्चर कर ली है। फ्रेंड पिक्चर कैप्चर करने के बाद आपने क्या करना है, आपने जाना है अपनी दूसरी WhatsApp में। दूसरी WhatsApp में हम जाते हैं, ठीक है। WhatsApp में जाने के बाद आपने इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है, लिंक्ड डिवाइसेस पे क्लिक करना है। लिंक डिवाइसेस पे क्लिक करने के बाद लिंक का डिवाइस पे क्लिक करना है, यूज़ मोबाइल डाटा पे आपने क्लिक करना है, यहाँ से अपना लॉक जो है ओपन करना है। ये देखें कुछ इस तरह से स्कैन होने लग जाएगा। तो अब आपने जो दूसरे मोबाइल से पिक्चर कैप्चर की थी उसको आपने कुछ इस तरीके से स्कैन कर लेना है, ठीक है। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा जो है इस वक्त अकाउंट स्कैन हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे तो लॉगिन इन हो रहा है, तो यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं फ्रेंड। जी हाँ फ्रेंड, आप देख सकते हैं कि जैसे ही हमारा ये प्रोसीजर कंप्लीट होगा, आप नीचे देख सकते हैं कि एंड्रॉयड 9 पे हमारी जो डिवाइस है वो इस वक्त एक्टिवली लॉगिन हो चुकी है, ठीक है। अब आपने दोबारा जाना है अपनी gb WhatsApp पे। ये आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने अपनी gb WhatsApp पे दोबारा क्लिक किया है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लोडिंग your chats आ रहा है और यहाँ से मेरी जितनी भी चैट्स हैं वो लॉगिन हो रही हैं। और चैट्स लॉगिन होने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरी जो WhatsApp है वो इस वक्त gb WhatsApp पे ओपन हो चुकी है। और जो मुझे मेरे नंबर पे इशू आ रहा था कि you need the official WhatsApp to use this account, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वो प्रॉब्लम हमारी सोल्व हो चुकी है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमने थोड़ा सा वेट करना है और वेट करने के बाद हमारी जो WhatsApp है gb WhatsApp पे ओपन हो जाएगी। जी हाँ फ्रेंड, आप लोग देख सकते हैं कि स्कैन कंप्लीट होने के बाद ये आप देख सकते हैं gb WhatsApp जो है वो मेरे मोबाइल पे ओपन हो चुकी है। आप लोग देख सकते हैं कि gb WhatsApp को अब मैं बड़े आसानी से इस वक्त इस्तेमाल कर रहा हूँ। और पहले आप लोगों को पता है कि gb WhatsApp को ओपन करने पे मुझे इशू आ रहा था कि you need the official WhatsApp to use this account, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो चुकी है और मैं अपने मोबाइल पे gb WhatsApp को इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो फ्रेंड आप भी इस मेथड को इस्तेमाल करके आप बड़ी आसानी से gb WhatsApp को अपने मोबाइल फ़ोन पे इस्तेमाल कर सकते हैं। होपफुली दोस्तों आप लोगों को ये मेथड जो है बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। Thank you.